आज हम बात करने जा रहे हैं Vedic Maths quiz Shishu Varg के राउंड फाइव के बारे में, जिसमें सब्ट्रैक्शन के क्वेश्चंस आएँगे। अब देखिए, यहाँ पे हम देखते हैं शून्यांत मेथड से सब्ट्रैक्शन कैसे किया जाता है, क्योंकि हमें एक साथ आंसर देना होता है सब्ट्रैक्शन का, तो इस मेथड से आंसर देना बहुत ईजी है। अब इसके लिए देखिए हमारे पास कंडीशन क्या है कि किस तरह के क्वेश्चंस होने चाहिए। टू फोर डिजिट नंबर्स, कोई भी दो नंबर्स फोर डिजिट वाले, उनकी सब्ट्रैक्शन पूछी जाएगी इस राउंड में। तो आइए देखते हैं इसको कैसे सॉल्व करेंगे हम। यहाँ पे देखिए हमारे पास एक क्वेश्चन है eight five four one minus six seven nine two, ये हमें सब्ट्रैक्ट करना है शून्यांत मेथड से। तो देखिए इसमें हम क्या करेंगे, सबसे पहले हम लेफ्ट टू राइट ही स्टार्ट करेंगे। एट माइनस सिक्स, देखिए एट माइनस सिक्स ये कितना हो गया हमारे पास टू। एक पार्ट जब सॉल्व हो जाएगा तो हम उसके बाद क्या करेंगे, एक जीरो लगा देते हैं, इसीलिए इसको शून्यांत बोलते हैं, मीन्स जीरो लगाना। हमने एक जीरो लगा दिया यहाँ पे, ट्वेंटी बन गया। अब हमारे पास इस पार्ट का आंसर आ गया ट्वेंटी। अब हमने क्या करना है, ट्वेंटी के बाद फिर हमने यहाँ ऊपर चले जाना है। ये पॉजिटिव नंबर्स हैं, ये नेगेटिव हैं, तो ये वाले नंबर प्लस होंगे और ये वाले माइनस होंगे। फिर सॉल्व करके जो आंसर आएगा फिर उसमें एक जीरो लगाएँगे। इस तरह से हमने आगे बढ़ना है। अब देखिए इसके दो मेथड्स हैं, या तो हम ऐसे कर लेते हैं कि ट्वेंटी में पहले फाइव प्लस करें, twenty five, twenty five minus seven करें, तो इस तरह से इसको देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन को इसी का थोड़ा सा डिफरेंट तरीका बताऊँगी आपको। ट्वेंटी प्लस फाइव देखिए कितना हो गया, twenty five, twenty five minus seven, ये भी हम कर लेते हैं साथ ही, ये हो गया एटीन। और हम लेकिन एटीन ही लिखेंगे, एटीन में एक जीरो लगा देंगे क्योंकि हमारा सेकंड स्टेप कंप्लीट हो गया है। अब हमारे पास नंबर है वन हंड्रेड एट्टी। अब वन हंड्रेड एट्टी में हम क्या करेंगे, फोर प्लस करेंगे और नाइन माइनस करेंगे, प्लस फोर ये हो गया one eighty four minus nine ये हो गया वन सेवेंटी फाइव, और उसके बाद हम एक जीरो लगा देंगे क्योंकि हमारा थर्ड स्टेप कंप्लीट हो गया है। अब इसके बाद हम ऊपर जाएँगे, one seventy, one seven five zero, one thousand seven hundred fifty में वन प्लस करेंगे, one thousand seven hundred fifty one minus two, one thousand seven hundred forty nine. तो देखिए इसका आंसर आ गया one thousand seven hundred forty nine. इसको हम चेक भी करके देख सकते हैं, तो हमारा आंसर बिल्कुल करेक्ट है। आइए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन।
यहाँ पे देखिए हमारे पास जो क्वेश्चन है, अब लेफ्ट टू राइट स्टार्ट करते हैं। फोर माइनस टू, सबसे पहले कितना आया? टू, एक जीरो लगा देंगे जैसा आपको भी बताया मैंने, ट्वेंटी हो गया। अब ट्वेंटी में मैंने आपसे कहा था पहले फाइव प्लस करो ट्वेंटी फाइव, फिर माइनस एट करो। उससे अच्छा हम ऐसे भी कर सकते हैं, ये फाइव है, ये माइनस एट है, फाइव माइनस एट कितना हो गया? माइनस थ्री, क्योंकि एक पॉजिटिव नंबर है एक नेगेटिव नंबर है, तो हमेशा वो माइनस होंगे और साइन हम ये देख लेंगे कि बड़ा नंबर कौन सा है। तो अब हम इसके साथ सीधे लिख देंगे। देखिए इस तरफ से हमें ट्वेंटी मिला, अब हमें ट्वेंटी में क्या मिलाना है? फाइव माइनस एट करना है, मीन्स माइनस थ्री आया, तो ट्वेंटी में माइनस थ्री ऐड कर देना है हमने। देखिए ये ज्यादा इजी हो जाएगा, सेवनटीन आ गया। अब हमें एक जीरो पुट कर देना है, वन सेवेंटी। अब वन सेवेंटी के बाद फिर इसी तरह से हम स्टेप्स में जाएंगे, प्लस थ्री माइनस फोर, ये हो गया माइनस वन, तो one seventy minus one, one sixty nine, one thousand, one thousand six hundred ninety, क्योंकि एक जीरो और लगा देंगे। अब इसके बाद फिर यही step, plus six minus one plus five, तो देखिए one thousand six hundred ninety five, हमने कितनी इजीली आंसर निकाल दिया है, one thousand six hundred ninety five. तो ये शून्यांत मेथड से हम लेफ्ट टू राइट साथ साथ कैलकुलेशंस करते जाते हैं और इकट्ठे आंसर दे सकते हैं, क्योंकि इस राउंड में यही बोला गया है कि आपने पूरा आंसर एक साथ देना है, अलग-अलग नंबर्स नहीं बताने हैं। तो इसकी आप प्रैक्टिस करेंगे तो ये राउंड बहुत इजीली आपका क्लियर हो जाएगा। Thank you.